Hello everyone, welcome back to AMITA CREATIONS. आज के वीडियो में आपको मैं पांच बहुत इंपॉर्टेंट Style Elements बताऊंगी जिन्हें हेल्दी फीमेल्स को या plus size females को ध्यान में रखना है इंडियन आउटफिट्स बनवाते वक्त या परचेज करते वक्त, ताकि वो और हेल्दी ना लगे। ऑनेस्टली जैसे भी आपकी बॉडी शेप है या हेल्थ है वो कपड़ों से चेंज नहीं हो सकती है, मतलब कपड़े आपको Slim नहीं दिखा सकते हैं। अगर आपको पतला होना है या फिट होना है वो हेल्दी ईटिंग हैबिट से और डेली एक्सरसाइज से ही हो सकता है। पर हाँ, ये जरूर है कि अगर आप अपनी बॉडी शेप या स्ट्रक्चर या अपनी हेल्थ के हिसाब से कपड़े पहनते हैं तो आप अच्छे लगेंगे और आपके जो बॉडी के बल्जेस हैं जैसे लव हैंडल्स, टमी फैट या हेल्दी आर्म्स या हेल्दी हिप्स एक्सेट्रा, ये सब और ज़्यादा नहीं दिखेंगे, मतलब उन पर ज़्यादा फोकस नहीं जाएगा और आपका बॉडी का शेप अच्छा लगेगा। After all styling is all about creating an illusion, तो आप अपनी बॉडी टाइप के अकॉर्डिंग कपड़े पहनिए। इस टॉपिक पर मेरे चैनल पर एक प्लेलिस्ट है Styling Basics Series के नाम से, तो आप वो प्लेलिस्ट जरूर देखना। उसमें मैंने अलग-अलग बॉडी टाइप के हिसाब से आउटफिट के आइडियाज दिए हैं, तो वो एज अ गाइड बुक आपको बहुत हेल्प करेगी। और इस वीडियो का मैं एक पार्ट टू वीडियो भी बनाऊंगी जिसमें मैं पांच इंपॉर्टेंट डिजाइन एलिमेंट्स बताऊंगी इंडियन आउटफिट्स के लिए फॉर plus size females. तो ऑनेस्टली ये दोनों वीडियोस बहुत अच्छी गाइड बुक हो जाएंगे आपके लिए, तो इन वीडियोस को मिस नहीं करिए। Please do watch these videos and subscribe to my channel and press the bell icon for notification of my new videos. और कमेंट्स में फीडबैक और सजेशन जरूर दीजिए कि आपको और किस तरह के वीडियोस देखने हैं। तो चलिए देखते हैं ये पांच important Style Elements. First step ये है कि अगर आपकी अपर बॉडी हैवी है, मतलब बस्ट एरिया हैवी है, तो आप क्लोज्ड नेक लाइंस अवॉइड करिए कुर्तीज में और ब्लाउजेज में, जैसे हाई नेक स्टाइल्स। इससे आपका बस्ट एरिया और ज़्यादा हैवी लगेगा। हैवी बस्ट फीमेल्स को ब्रॉड या ओपन नेक लाइंस के टॉप्स, कुर्तीज, ब्लाउजेस पहनने चाहिए, जैसे V neck styles, round neck, boat neck या स्क्वायर शेप्ड एक्सेट्रा। इस तरह के नेक लाइन से बस्ट का इलोंगेटेड इल्यूजन क्रिएट होता है और बस्ट हैवी नहीं लगता। कॉलर नेक्स भी अच्छे लगेंगे, बस फ्रंट में थोड़े ओपन होने चाहिए। नेक्स्ट, अगर आपके हैवी आर्म्स हैं तो स्लीवलेस कुर्तीज और ब्लाउजेज अवॉइड करने चाहिए, वरना आर्म्स पर फोकस जाएगा और वो ज़्यादा हैवी लगेंगे। जिनके हेल्दी आर्म्स हैं उन्हें हाफ स्लीव्स, थ्री फोर्थ या फुल स्लीव्स के आउटफिट्स पहनने चाहिए। इससे आर्म्स का जो लूज फ्लैब होता है वो फिटेड स्लीव्स में छुप जाता है और आर्म्स टोन्ड लगते हैं, जिससे वो हैवी नहीं दिखाई देते। पर बहुत फ्लेरी स्लीव्स अवॉइड करें, वरना बॉडी का टॉप पोर्शन हैवी लुक देगा। स्ट्रेट फिटेड या light bell shaped sleeves better option है। नेक्स्ट, बहुत फ्लेरी स्कर्ट्स या पैंट्स अवॉइड करें, वरना लोअर बॉडी और हैवी लगेगी। बहुत ज़्यादा हैवी प्लाजोज या फुल अम्ब्रेला पैटर्न स्कर्ट से हिप्स एरिया का ज़्यादा ब्रॉड लुक क्रिएट होता है, तो ए लाइन स्कर्ट्स या कम फ्लेयर की skirts, straight fit pants healthy females पर ज़्यादा अच्छी लगेगी और लोअर बॉडी को नैरो डाउन करेगी।
लेगिंग्स पहनने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, पर लेगिंग्स के साथ थोड़ी लॉन्ग कुर्ती ही पहनिए, मतलब काफ लेंथ या बिलो काफ लेंथ ठीक है, लेकिन नी से अबव की कुर्तीज़ लेगिंग्स के साथ हेल्दी फीमेल्स पर बिल्कुल अच्छी नहीं लगेगी। इससे थाइज और हिप्स पर फोकस जाएगा और ओवरऑल एक हैवी लुक क्रिएट होगा। कुर्तीज़ में भी बहुत हैवी फ्लेयर की अनारकली या फुल अम्ब्रेला पैटर्न अवॉइड करना चाहिए। या तो ए लाइन या स्ट्रेट या कम फ्लेयर की कुर्तीज़ बेटर ऑप्शन है, वरना कुर्ती फूली फूली लगेगी जो हैवी लुक क्रिएट करेगी। नेक्स्ट टिप है, हेल्दी फीमेल्स को high waist skirts, lehenga and pants prefer करना चाहिए। हाई वेस्ट से टमी फैट छुप जाता है और टमी एरिया ज़्यादा ब्रॉड नहीं दिखता है और वेस्ट और लोअर बॉडी का शेप अच्छा लगता है। कुर्तीज़ में भी अगर अनारकली स्टाइल की कुर्ती पहन रहे हैं तो ध्यान दें कि अगर योक सेपरेशन है कुर्ती के पैटर्न में तो waist line stitch mid waist पर ना हो, वेस्ट से ऊपर हो, मतलब अंडर the bust. इसको एम्पायर कट बोलते हैं। योक की वेस्ट स्टिच लाइन एकदम मिड वेस्ट पर आती है तो टमी पर फोकस जाता है और टमी हैवी लगता है, और एम्पायर कट पैटर्न से फ्लेयर के अंदर टमी फैट छुप जाता है और स्लिम इल्यूजन क्रिएट होता है। इनफैक्ट मेरा ये सजेशन है कि हेल्दी फीमेल्स को अनारकली स्टाइल्स की योक सेपरेशन वाली कुर्तीज़ अवॉइड करनी चाहिए, उससे चेस्ट पर ज़्यादा फोकस जाता है और वो हैवी लगता है। नॉर्मल स्ट्रेट या ए लाइन कुर्ती से बॉडी शेप बेटर लगेगा। नेक्स्ट है, फुल लेंथ की कुर्तीज़ या गाउन्स अवॉइड करें अगर आप ज़्यादा हैवी साइड पर हैं तो, वरना आपकी हाइट भी कम लगेगी और बॉडी भी हैवी दिखाई देगी। तो बेस्ट ऑप्शन है कि अगर आपको लॉन्ग कुर्ती पहननी है तो उसे आप एंकल लेंथ या काफ लेंथ तक की बनवा सकते हो या परचेज कर सकते हो। हाई लो स्टाइल की कुर्तीज़ भी एक अच्छा ऑप्शन है हेल्दी फीमेल्स के लिए, जो स्टाइलिश लगने के साथ बॉडी को हेल्दी नहीं दिखाएगा। फ्रंट स्लिट कुर्तीज़ भी बहुत अच्छा ऑप्शन है, इससे बॉडी का इलोंगेटेड इल्यूजन क्रिएट होता है और बॉडी स्लिम लगती है।
So friends that's all for part one. ये थे style tips for plus size females. Part two में मैं डिजाइन टिप्स शेयर करूंगी फॉर plus size. अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा तो please do like the video and share it with your friends and family. और अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में पूछिए। Till then bye bye and see you soon in my next.